मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा कि झीरम कांड पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला chattisgarh के लिए न्याय का दरवाजा खोलने जैसा है। झीरम कांड दुनिया के लोकतंत्र का सबसे बड़ी राजनीतिक हत्याकांड था। इसमें हमने दिग्गज कांग्रेस नेताओं सहित बत्तीस लोगों को खोया था। कहने को एनआईए ने इसकी जांच की, एक और आयोग ने भी इसकी जांच की, लेकिन इसके पीछे के वृहद राजनीतिक षड्यंत्र की जांच किसी ने नहीं की। chattisgarh पुलिस ने जांच शुरू की तो एनआईए ने इसे रोकने के लिए अदालत का दरवाजा खटखटाया था। अब रास्ता साफ हो गया है, chattisgarh पुलिस इसकी जांच करेगी। किसने किसके साथ मिलकर क्या षड्यंत्र रचा था, सब साफ हो जाएगा।
उच्चतम न्यायालय के इस फैसले का मैं स्वागत करता हूं कि एनआईए के जो आवेदन उसको खारिज किया गया। भारतीय जनता पार्टी की तत्कालीन सरकार थी, 2016 में विधानसभा में उन्होंने घोषणा किया था कि सीबीआई की जांच कराएंगे, लेकिन केंद्र सरकार ने उसे रोक लगाया और उस आदेश को रमन सिंह जी दो साल तक दबाए रखे। 2018 मार्च में मैंने एक पत्र लिखा था कि इसके बारे में क्या हुआ, उसका भी जवाब मुझे नहीं दिया। जब हम लोग सरकार में आए तो सारे तथ्य हमारे सामने थे और इसके बाद एसआईटी हमने गठन किया, उसके खिलाफ लोग एनआईए कोर्ट गई। उसके बाद दूसरा एफआईआर जो हुआ उसमें उसमें भी ये लोग लगातार कोर्ट के माध्यम से आ, रोकने की कोशिश की, लेकिन अंततः माननीय उच्चतम न्यायालय ने रास्ता साफ किया कि chattisgarh पुलिस इस केस की जांच करेगी। तो जो राजनीतिक आपराधिक षड्यंत्र हुआ था उसका खुलासा होगा इसमें।
सर, लेकिन बीजेपी की तरफ से एक आरोप आता है कि आप बहुत सारे तथ्य रखे हैं ऐसा कहते थे, लेकिन अब तथ्य दे, दे नहीं रहे हैं।
वो सब सामने आएंगे। एसआईटी गठन हो, हो गया है और सुप्रीम कोर्ट का आदेश हो गया है, तो निश्चित रूप से जो षड्यंत्रकारी कौन कौन लोग हैं उससे जब पूछताछ होगी, जो वहां एनआईए ने तो वहां जो लोग उपस्थित थे घटना में उनसे तक कोई पूछताछ नहीं की, तो अब सारे तथ्य एक एक करके सामने आएंगे।
सर एक।